Hello everyone, welcome to Abhimanu IAS. I hope you all are doing great. My name is Akshay Soni, Reasoning Mentor at Abhimanu IAS. And today in this session, that is uh, अभ्यास 2.0 का जो रीजनिंग का ये सेशन है, that is for Abhiyana Haryana civil services 2024। इस सेशन में आज हम डिस्कस करेंगे एक नया topic, that is data sufficiency. Data sufficiency आपको बहुत तरह से इसके क्वेश्चन आते हैं, ठीक है। किस तरह से आपको इसको अटेम्प्ट करना है, क्या आपकी स्ट्रेटेजी होनी चाहिए, वो सभी हम इसमें डिस्कस करेंगे और पी वाई क्यूज को भी इसमें डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो हम सेशन को शुरू करते हैं। That is, देखिए आपका जो uh, आपका टॉपिक है that is data sufficiency. और आज देखिए मैं आपको बताना चाहता हूँ कि ये एच सी एस प्रीलिम का फास्ट ट्रैक बैच है, ठीक है, जो कि uh, एक रिवीजन बैच है, पी वाई क्यूज़ का रिवीजन बैच है, जिसमें कि आप जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को रिवाइज करेंगे और उसके साथ में कॉन्सेप्ट को भी इसमें रिवाइज किया जाएगा। तो देखिए abhimanu IAS जो कि नंबर वन इंस्टीट्यूट है फॉर HCS prepration, इसने ट्वेंटी ट्वेंटी वन में, ठीक है, फोर्टी वन प्लस सिलेक्शन दी थी, ट्वेंटी ट्वेंटी टू में ट्वेंटी सेवन प्लस सिलेक्शन दी है, ठीक है। और साथ ही साथ मैं आपको बताना चाहूँगा कि ये क्या क्या चीज़ें इसमें अवेल हो रही हैं आपको। Offline classes, online classes, C SAT classes, P D F notes, test series, mentorship, ये सभी चीज़ें आपको इसमें अवेल हो रही हैं। सबसे पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ कि Data Sufficiency होता क्या है। आपको एक जो है कोई इन्फॉर्मेशन दी जाएगी पहले ऊपर, इन्फॉर्मेशन के साथ में आपको एक क्वेश्चन पुट किया जाएगा, क्वेश्चन पुट किया जाएगा, उसके बाद आपको दो स्टेटमेंट दी होंगी, उन स्टेटमेंट से आपको क्या करना है, इस क्वेश्चन को फाइंड आउट करना है। अगर मान लीजिए आपको पहली स्टेटमेंट से ही इसका क्वेश्चन का आंसर मिल गया तो ये स्टेटमेंट वन जो हो गया इसका आंसर आएगा, ठीक है। अगर दूसरी स्टेटमेंट से इसका आंसर मिल रहा है, पहले से पहले का जो डाटा है वो इनफ नहीं है, तो आपका क्या आएगा, ओनली टू। बट अगर दोनों को कंबाइन करना पड़ रहा है उससे आंसर मिल रहा है तो क्या आएगा, बोथ वन एंड टू रिक्वायर्ड, ठीक है। बट अगर मान लीजिए पहली और दूसरी का जो है आंसर जो है दोनों का ही यूज करके आंसर नहीं मिल रहा तो क्या होगा, इसमें आपका नीदर नॉर करके ऑप्शन होगी, ना तो पहली रिक्वायर्ड है ना ही दूसरी। और साथ ही साथ आप देख सकते हैं अगर मान लीजिए ऐसा आ जाए कि पहली अलग से आंसर कर रही है, ठीक है, उसमें दूसरी का यूज़ नहीं करना पड़ रहा, और दूसरी अलग से आंसर करनी पड़ रही कर रही है, पहले का यूज़ नहीं कर रहे, तो ये आपको एक आइदर और करके ऑप्शन होगी।
वो उसका आंसर बनेगा। ठीक है, अब इसमें आपको डिफरेंट टाइप के क्वेश्चन बनेंगे, आपको सीटिंग अरेंजमेंट के भी क्वेश्चन बन सकते हैं, आपको पजल्स के भी क्वेश्चन बन सकते हैं, ब्लड रिलेशन, डायरेक्शन, ठीक है, इवन आपको कॉमन सेंस से रिलेटेड भी क्वेश्चन बन सकते हैं। ठीक है, कोई भी इसमें से क्वेश्चन आ सकता है। तो अभी मैं आपको क्वेश्चन के थ्रू ही इसको क्लियरली बता पाऊंगा। जैसे कि ये पहला क्वेश्चन है, ये ब्लड रिलेशन से है, how is X related to Y. तो हमें क्या करना है, एक्स को देखना कि वाई का रिलेशन वाई से किस तरह से रिलेटेड है। क्या लगता है, Y and Z are children of D who is wife of X. Y and Z, देखिए यहाँ पे क्या बना था, एक्स जो था वाई का क्या लगता है, तो क्या हम क्लियरली बता पाएंगे? तो उसके लिए हम क्या करेंगे, पहले ब्लड रिलेशन को यहाँ पे ड्रॉ करेंगे। वाई और जेड डी के चिल्ड्रन, डी के चिल्ड्रन है वाई एंड जेड, और डी अपने आप क्या है, वाइफ है किसकी, एक्स की। तो यहाँ पे एक्स क्या बन रहा है, एक्स वाई और जेड का फादर बन रहा है। क्लियरली हम पहले से बता पा रहे हैं। ठीक है, सेकंड को देखते हैं, R sister X is married to Y's father. R की सिस्टर, आर की सिस्टर एक्स जो है वो किससे मैरिड है, वाई के फादर से। अब देखिए पहले यहाँ पे इसका ये फादर बन रहा था, ठीक है, वाई का फादर बन रहा है, इसमें क्या बन रहा है, वाई का जो फादर ये पर्सन है, ठीक है, इस पर्सन का, इस पर्सन की वाइफ बन रही है, ठीक है, कौन, एक्स। तो इस केस में ये मदर बनी। तो आप देख सकते हैं कि पहले से भी हम इसका आंसर कर पा रहे हैं, दूसरे में भी इसमें हम आंसर कर पा रहे हैं कि ये दोनों क्या है, इसमें दोनों केसेस में हम एक्स का रिलेशन बता पा रहे हैं कि ये वाई का क्या बन रहा है, एक केस में मदर, एक केस में फादर, एक केस में मदर। तो क्या आंसर आएगा, जब आप पहले और दूसरे से अलग अलग से आंसर कर पा रहे हो तो उसका मीनिंग है कि या तो पहले का यूज कर लो, either data in, either data in statement one alone और statement two alone are sufficient to answer the question. तो सिंपली हमें क्या करना है, हमें देखना है कि कौन सी ऑप्शन हमारी बन रही है। तो ये बन रहा है, या तो पहले का यूज कर लो या फिर दूसरी का। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है। हमें क्या करना होता है इसमें क्वेश्चन में, हमें फाइंड आउट करना है। ऐसा नहीं कि हमें इस क्वेश्चन का आंसर फाइंड आउट करना है, हमें फाइंड आउट करना है कि किसके यूज से वो आंसर बना है। जैसे कि आपका सेकंड क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन में क्या गिवन है कि who is to the immediate right of P among five persons P Q R S T facing north. तो देखिए ये क्वेश्चन बोला गया कि पी के इमीडिएट राइट में कौन है। अगर हमें वो चीज़ मिल गई तो हमें बाकी चीज़ों को देखने की जरूरत नहीं है, इवन क्वेश्चन जो है पूरा कंप्लीट अटेम्प्ट करने की जरूरत नहीं है। देखिए सबसे पहले R is third to the left of Q, and P is second to the right of R. देखिए आर थर्ड लेफ्ट में है किसके, क्यू के, तो क्यू पहले बनाएंगे, क्यू का पहला लेफ्ट, दूसरा लेफ्ट, तीसरे लेफ्ट में आर बन रहा है। और सेकंड क्या है, and P is second right of R, R के सेकंड राइट में पी बन रहा है। तो पहली स्टेटमेंट से देखिए इनका सभी का लेफ्ट इधर है, सभी का राइट दूसरी तरफ है, तो इसमें से हम क्लियरली बता पा रहे हैं ना कि इसके पी के इमीडिएट राइट में, बिल्कुल साथ वाले राइट में कौन बन रहा है, क्यू बन रहा है। तो इसमें पहली स्टेटमेंट जो है इसका आंसर कर पा रही है, इजीली हम बता पा रहे हैं। सेकंड स्टेटमेंट को देखते हैं, Q is to the immediate left of T, Q T के इमीडिएट लेफ्ट में, टी के इमीडिएट लेफ्ट में क्यू, सभी का लेफ्ट इस तरफ, सभी का राइट दूसरी तरफ, ठीक है, टी के इमीडिएट लेफ्ट में है और टी, टी के जस्ट बाद यहाँ पे हु वर्ड है, who is second to the right of P, जो कि कहाँ पे है, टी अपने आप सेकंड राइट में है पी के, तो पी के सेकंड राइट में देखिए इस केस में भी क्या बन रहा है, इसमें टी के, पी के सेकंड राइट में टी बन रहा है और पी के इमीडिएट राइट में कौन बन रहा है, क्यू बन रहा है। तो हम इसमें पहले का भी इसमें, अ, अलग से आंसर कर पा रहे हैं, दूसरे से भी, तो दोनों में से किसी का भी यूज कर लो तो आपको आंसर इसमें मिल जाएगा, that is option C, either और इसमें आंसर बनेगा, ठीक है। अब जैसे कि आपको नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे गिवन है, इस क्वेश्चन में क्या गिवन है कि on which date of the month was Anjali born in February 2004। 2004 में अंजलि किस जो है डेट को बॉर्न हुई है, तो आपने ध्यान रखना है इसमें आपको इवन डेट और डेट, इवन प्राइम नंबर डेट का भी इसमें पूछा जा सकता है। जैसे कि Anjali was born on even date of the month, even date of the month, तो इवन डेट तो बहुत सारी है, 2 4 6 8 10, ठीक है, वो बहुत सारी है, इवन 28, 2004 है, 28 तक इसमें चलेंगी, ठीक है। मतलब आप सोच के चलो कि चौदह जो है इसमें, अ, 28 में से 14 दिन जो है आपको इवन मिल रहे हैं। बट आगे देखिए, Anjali's birth date was prime number, तो प्राइम नंबर कौन सा है, इवन भी हो और प्राइम भी हो, तो एक ही नंबर है, इवन प्राइम कौन सा, 2 तारीख। तो क्या करना पड़ रहा है, पहले ही में इंफॉर्मेशन गिवन थी कि वो इवन डेट है, उसमें आधी अधूरी इंफॉर्मेशन थी, बहुत सारे हमारे पास बन रहे हैं, बट दूसरी से हमें क्लियरली पता चल रहा है ना कि वो प्राइम डेट है, ठीक है। बट अगर हम मान लीजिए सिंगल सेकंड को ही यूज करें तब भी उसमें आधी अधूरी इंफॉर्मेशन है, इन दोनों का यूज करना पड़ रहा है, तब जाके हमें क्या मिला, सेकंड ऑफ फेब, 2 तारीख मिल गई, जो कि क्या बन रही, इवन प्राइम नंबर। तो क्या करना पड़ रहा है इसमें, if the data in both the statement 1 and 2 are necessary to answer the question, तो ये क्या आएगा, नेसेसरी है इसको आंसर करने के लिए, तो क्या बनेगा, ऑप्शन ई, ठीक है। चलिए जैसे कि नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे गिवन है, इस क्वेश्चन में।
ये बोला कि how many children are there between P and Q, P और Q के बीच में कितने चिल्ड्रन हैं, ठीक है, जो रो है। P is fifteenth from the left in the row, P fifteenth है लेफ्ट से, ठीक है, जैसे कि हम ऐसे करें इस तरह से, P की पोजीशन फिफ्टींथ है, लेफ्ट एंड से फिफ्टीन नंबर पे बन रहा है, और इसमें अभी सिर्फ एक ही चीज़ है, Q की इंफॉर्मेशन सेकंड में है, तो हम क्या करेंगे, सेकंड में मूव करेंगे। Q is exactly in the middle, middle and there are ten children. तो क्या बोला, देखो इसमें अब सेकंड में क्लियर नहीं है ना, Q, Q exactly middle में है, कोई रो के उस रो के मिडल में है, बट बोला क्या गया है, देयर आर टेन चिल्ड्रन। तो अभी ये इन्फॉर्मेशन जो है प्रॉपरली हम बता नहीं पाएंगे, तो मतलब क्या आएगा, ये पहली भी यूज़ करके देख ली, दूसरी भी यूज़ करके देख ली, दोनों का इकट्ठे यूज़ करके देख लिया, बट हम डाटा जो है हमारे पास ऐसा नहीं है कि जिससे हम आंसर कर पाएँ। तो क्या बनेगा इसमें, फोर्थ ऑप्शन बनेगी, if the data given in the both statements one and two together are not necessary या together not sufficient to answer the question, तो हम दोनों के यूज करके भी इसमें आंसर नहीं कर पा रहे। तो कौन सी ऑप्शन है, ऑप्शन डी। ठीक है, क्लियर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है। अब इस क्वेश्चन में if C is the grandmother of M, अगर सी ग्रैंड मदर है एम की, ये पूछा गया है, हमारा क्या आएगा, ऐसा पूछा था क्या सी ग्रैंड मदर है एम की, तो आंसर क्या होगा, या तो यस होगा या फिर नो। अब इस केस में देखिए पूछा गया यहाँ पे फर्स्ट में C is the mother of D, C mother है डी की, D is the brother of M's father, D brother है एम के फादर का। तो देखिए सी मदर है डी की, सी मदर है डी की, माइनस साइन से मैंने इसको जो है असाइन किया यहाँ पे कि फीमेल है, ठीक है। और D is the brother, D brother है किसका, एम के फादर का, एम का जो फादर है उसका ब्रदर बन रहा है। तो देखिए एम का फादर, फादर की मदर, इन दोनों की मदर बनी ना, तो क्या हुआ, एम के फादर की मदर, तो फादर की मदर कौन होती है, ग्रैंड मदर। तो इससे पहले इंफॉर्मेशन से क्या हम ये बता पा रहे हैं कि एक मदर है? यस, इसमें हम बता पा रहे हैं कि ये ग्रैंड मदर है, तो पहले में तो हम आंसर कर पा रहे हैं, ठीक है। बट हम सेकंड देखते हैं। अब सेकंड में सेकंड इंफॉर्मेशन है, E is the mother of S, E किसकी मदर है, एस की। S is the sister of M, E mother है एस की, E is mother of S, ठीक है। देखिए अगर मैं इसको कंप्लीट भी पढ़ लूंगा तब भी आपको आंसर मिल जाएगा। देखिए ध्यान से देखने पे, ई मदर है एस की और S is the sister of M, ये एम की सिस्टर है। F is the aunt of S, F क्या है, आंट है एस की, एस की आंट है। तो क्या करना पड़ेगा, इसमें जो फादर है या मदर है जो उसमें, तो क्या बनेगा, उनकी आंट बनेगी।
एफ जो कि आंट है एस की, is the only daughter of C, वो ओनली डॉटर है किसकी, सी की। तो सी की डॉटर कैसे बनेगी, जब यहाँ पे इस तरह से इसका फादर होगा, ठीक है, और फादर की जो सिस्टर बनेगी वो बनेगी यहाँ पे एफ, ये एफ बन गई। और एफ के रिगार्डिंग क्या बोला गया है, वो सी की डॉटर है, बट यहाँ पे कहीं पे भी ऐसा नहीं दिया कि सी उसमें मेल है कि फीमेल, तो ये तो बन गया डाटा इनसफिशिएंट, डाटा इसमें इनएडिक्वेट है, डाटा इनकम्प्लीट है। डाटा जब इनकम्प्लीट है तो हम क्लियरली नहीं बता पाएंगे कि ये ग्रैंड मदर है कि नहीं, ठीक है। तो ये सेकंड तो होगा इसमें गलत, ठीक है, सेकंड का यूज करके नहीं बता रहे, बट फर्स्ट से तो हम कर पा रहे हैं। तो क्या आएगा इसमें, only only data in statement one alone is sufficient to answer the question, while data in statement two alone are not sufficient to answer the question. मतलब क्या आएगा, पहली ऑप्शन इसका आंसर बनेगा, ठीक है। तो आपको ये क्वेश्चन समझ आ चुका होगा। देखिए अब मैंने इस क्वेश्चन को बिना डायग्राम के भी किया जा सकता है। कैसे, आपको देखना है इसमें कि देखिए C is the mother of D, C mother है डी की, ये डी क्या है, डी इसमें मेल भी हो सकता है फीमेल है, डी सी मदर है डी की, डी उसका बेटा भी हो सकता है बेटी भी, ये क्लियर नहीं बता पा रहा ना, ठीक है। उसी तरह D is the brother of M's father, तो उसमें भी एम का हमें जेंडर नहीं पता। उसी तरह से देखिए यहाँ पे बोला है कि एफ जो कि आठ बन रही है एस की, is the only daughter of C, C की सिर्फ इकलौती डॉटर है, बट सी क्या है, मेल है कि फीमेल, तो हम नहीं बता पाएंगे, इसलिए क्या होगा, इसलिए सेकंड आपका गलत बनेगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, how many children does M have. देखिए ये भी आपका ब्लड रिलेशन का ही क्वेश्चन है, हमें बताना है कि कितने चिल्ड्रन एम के हैं, एक दो तीन जितने भी हैं, ठीक है। अब देखिए H is the only daughter of X who is wife of M. H only daughter है एक्स की, ठीक है, एक्स की ओनली डॉटर है और एक्स अपने आप क्या बन रही है, वाइफ बन रही है एम की, तो एम इज द मेल और एच जो है इनकी ओनली डॉटर है, इकलौती बेटी है। बट एच के बारे में ये तो नहीं, यहाँ पे एक्स और एम के बारे में ये तो नहीं बोला कि ओनली चाइल्ड, अगर ओनली चाइल्ड लिखा होता तब हम बता पाते कि एक ही बट एक ही बच्चा है, ठीक है। और इसमें ये तो नहीं बताया। अब देखिए यहाँ पे फीमेल मतलब एक बेटी है, उसके अलावा इसमें बेटे कितने भी हो सकते हैं, तो इसका मीनिंग है कि इससे तुम क्लियरली नहीं बता रहे। अब हम इसका सेकंड का यूज करके देखते हैं। K and J are brothers of M, इसने क्या इंक्लूड किया इसमें कि के और जे ये दोनों ही ब्रदर्स हैं एम के, बट इसमें ये चीज़ तो नहीं पता चली कि हमें कि इसमें कितने बच्चे हैं, सिर्फ एक जो है डॉटर है।
इसके अलावा हमें कोई भी इंफॉर्मेशन नहीं दी है। उसका मीनिंग है कि पहले का यूज़ कर लो तभी हम नहीं बता पाएंगे, दूसरे का या दोनों का इकट्ठा यूज़ करेंगे तब भी हम इसमें नहीं बता पाएंगे। तो कौन सी ऑप्शन आएगी? Option D, both are not sufficient to answer the question. अब ये क्वेश्चन आपको दिया हुआ, यहाँ पे बोला गया is east the word form after performing the following operation on a word containing these four letter. क्या ईस्ट वर्ड को फॉर्म किया जा सकता है? ठीक है, ये फॉर्म हो रहा है कि नहीं? तो देखिए पहले में कुछ ऑपरेशन दिए गए, इसमें बताया गया कि there is only one letter between A and T, A और टी के बीच में एक लेटर है। तो दो तरह से इसको प्लेस किया जा सकता है, जैसे कि ए यहाँ पे है, इसके बीच में इधर एक लेटर और बी यहाँ पे टी, ठीक है। हो सकता है कि टी पहले हो, ठीक है, और एक लेटर बीच में और यहाँ पे ए बन जाए। नेक्स्ट है E is to the left of A, E left में है ए के, तो ए के लेफ्ट में ई, ओके। बट यहाँ पे हमें क्लियरली नहीं बताया गया ना कि ए सेकंड नंबर पे ही है, लेफ्ट से सेकंड नंबर पे या ई किसी एंड पे या टी किसी एंड पे, ये तो नहीं बताया गया। अब देखिए इसमें ई बीच में भी आ सकता है, इधर इस साइड भी आ सकता है। तो अभी पहले में जो इन्फॉर्मेशन है वो क्लियरली नहीं गिवन, ठीक है। सेकंड देखिए, the word does not begin with T, ये टी से बिगिन नहीं करता, मतलब यहाँ पे कोई ना कोई लेटर होगा। और आगे there is only one letter between E and S, E और एस के बीच में एक लेटर है। T is not an immediate neighbour of E, T E का इमीडिएट नेबर भी नहीं है, तो इसमें तो हम नहीं बता पाएंगे क्योंकि ये दोनों में ही ई बनेगा, तो ये तो गलत है। इसका मीनिंग है कि ई और एस के बीच में एक लेटर है, तो ये इसमें बन रहा है, ठीक है। ईस्ट वर्ड को हम फॉर्म कर पा रहे हैं, बट किसका यूज करके, पहले का यूज करके और दूसरे का, मतलब दोनों का ही हमें यूज करना पड़ रहा है। तो both one and two required to answer the question, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन में गिवन है यहाँ पे कि among P Q R S T sitting in a straight line facing north, सभी स्ट्रेट लाइन में है, नॉर्थ में फेस कर रहे हैं, who sits exactly in the middle of the line, middle में बताना है, ठीक है। कितने लोग हैं इसमें, पांच लोग हैं, मिडल में हम बता सकते हैं उसमें। P is third left of S, देखिए सभी नॉर्थ में फेस कर रहे हैं, एस का थर्ड लेफ्ट, देखिए इसका लेफ्ट हमारे लेफ्ट की तरफ होगा, तो एस का थर्ड लेफ्ट है, फर्स्ट सेकंड थर्ड, ये पी बन गया। अब देखिए या तो एस एंड पे होगा, पी के साथ में यहाँ पे कोई पर्सन होगा, या फिर पी एंड पे होगा, एस के साथ में यहाँ पे पर्सन है। T is an immediate neighbour of P as well as R. अब देखिए मान लीजिए यहाँ पे मैं इसको टी को प्लेस करूंगा तो वो गलत बन जाएगा, इसका मीनिंग है कि टी इधर होगा और आर इस जगह पे होगा और टी और पी और आर के बीच में कौन बन रहा है, टी, ये बन रहा है इसमें, ठीक है। ये पहले में इंफॉर्मेशन है, बट अभी एग्जैक्टली हम नहीं बता पाएंगे कि इसमें मिडल में कौन है। तो पहले इंफॉर्मेशन इतनी है, अब हम दूसरी का यूज करके देखते हैं। T sit second to the left of S, T कहाँ पे है, सेकंड लेफ्ट में एस के। एक और चीज मैं आपको बताना चाहता हूँ, इसमें कंटेंट कम अवेलेबल है क्योंकि इसमें क्यू के बारे में कुछ भी इंफॉर्मेशन नहीं थी, ठीक है। तो हम हमें क्या करना पड़ रहा है, दूसरी इंफॉर्मेशन को भी इसमें यूज करना पड़ रहा है। तो T second left of S, T second left में एस के, यस ये बन रहा है। और Q is not an immediate neighbour of either T और एस, टी और एस का जो है इमीडिएट नेबर है, मतलब क्यू इस तरफ नहीं होगा, तो क्यू की पोजीशन जो है इस साइड बनेगी पी के बिल्कुल साथ में। अब हमें मिडल में इसमें क्या पोजीशन मिल रही है, मिडल में हम बता पा रहे हैं टी की पोजीशन, तो हमें किससे, किसका यूज करने से मिल रही है, कौन से इंफॉर्मेशन यूज करने से मिल रही है। पहले का भी यूज करना पड़ रहा है, दूसरी का भी, दोनों का इकट्ठे यूज करना पड़ रहा है, ठीक है। तो क्या आएगा इसमें ऑप्शन, ऑप्शन ई इसमें आंसर बनेगा, ठीक है। सिमिलर क्वेश्चन है आपका नेक्स्ट, यहाँ पे सर्कुलर अरेंजमेंट बताया गया है अमंग फाइव फ्रेंड्स, इसमें नाम दिए गए हैं sitting around a circular table facing the centre, who sits to the immediate right of A. A के इमीडिएट राइट में हमें बताना है किसको, जो यहाँ पे पर्सन है, ठीक है। पहले हम सिटिंग बनाते हैं, ठीक है। इस तरह से सर्कल की फॉर्म में रहेगा, ये हम दो केसेस बना लेते हैं, हो सकता है कि हमें दोनों का यूज करना पड़े। E sits third to the right of D, ठीक है। अब देखिए सर्कल की फॉर्म में सभी इनसाइड फेस करें तो सभी का लेफ्ट इस तरफ बनेगा हमारे लेफ्ट की तरफ, सभी के राइट हमारे राइट की तरफ बनेगा, ठीक है। Clockwise left, anti clockwise right. Similarly इसमें देखिए यहाँ पे लेफ्ट बना एंटी क्लॉकवाइज और राइट बना एंटी क्लॉकवाइज, ठीक है। अब देखिए पहला है E sits third to the right of D. पहले हम क्या करेंगे, पहले डी को बना लेंगे, डी के थर्ड राइट में ई बनाना है, तो पहला राइट, दूसरा राइट, तीसरा राइट, बिल्कुल साथ वाली पोजीशन पहली होती है, उसके बाद सेकंड, फिर थर्ड, तो ई इधर आ गया, ठीक है। उसके बाद है A is not an immediate neighbour of D. इस केस में बोला है कि ए इमीडिएट नेबर नहीं है डी का, तो यहाँ पे ए नहीं होगा, इन दो जगह पे इमीडिएट नेबर यही हो बिल्कुल साथ वाले, तो ए इधर बनेगा और इसके इमीडिएट राइट में कौन बना, इसके इमीडिएट राइट में बन रहा है ई। तो पहले इंफॉर्मेशन जो है इसे हम बता पा रहे हैं कि ए के इमीडिएट राइट में कौन है, तो ये बता पा रहे हैं, ठीक है। सेकंड देखिए, सेकंड को भी पढ़ना जरूरी है। C sit second to the left of B, C कहाँ पे है, सेकंड लेफ्ट में बी के, तो देखिए इस केस में बी इधर है, उसका सेकंड लेफ्ट ये बन गया सी, और ए किसका इमीडिएट नेबर नहीं है, सी का। इन दो जगह पे ए नहीं आएगा, ए इस जगह पे आएगा, बट इसमें इंफॉर्मेशन कम है, हमें यहाँ पे पर्सन का नहीं पता कि कौन सा आएगा। जब नहीं पता तो उस केस में क्या होगा, ये सेकंड आपका गलत बनेगा। पहले से ही हम इसमें अलोन आंसर कर पा रहे हैं तो क्या आएगा, only data in statement one alone is sufficient to answer the question, data two, data in statement two is not sufficient to answer the question. ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन में क्या बोला गया है, ये आपका uh, जो है डायरेक्शन से रिलेटेड क्वेश्चन है। बोला गया है, इसमें पूछा गया है in which direction is point E with reference to point S. तो हमें बताना है कि एस से ये ई कहाँ पे है। ठीक है, तो सबसे पहले देखिए, पहले स्टेटमेंट जो दी गई है point D is to the east of point E. Point D जो है ईस्ट में है पॉइंट ई के। ठीक है, point E is to the south of point F. ठीक है, देखिए पहले हमें पॉइंट डी को बनाना है पॉइंट ई से, तो पॉइंट ई ये है, इससे पॉइंट डी हमने बना दिया और point E is to the south of point F, ये पॉइंट एफ आ गया, इसके साउथ में ये ई बन रहा है। ठीक है, पहला पॉइंट हमने कर लिया। सेकंड देखिए पॉइंट एफ के बारे में सिर्फ इतनी सी इंफॉर्मेशन है, एस नहीं है। हमें एस को फाइंड आउट करने के लिए हमें दूसरी स्टेटमेंट में जाना पड़ेगा, क्योंकि पॉइंट एस यहाँ पे गिवन है। Point F is to the north west of point S. अब एस यहाँ पे भी हो सकता है, इस जगह पे भी, इस जगह पे भी, कहीं पे भी हो सकता है। ठीक है, तो हमें नहीं पता इसमें कि कहाँ पे एस को प्लेस करेंगे, but point D is to the north of point S. Point D जो है एस के नॉर्थ में है। तो क्या हम इससे क्लियरली बता पा रहे हैं कि जो हमारा क्वेश्चन था कि पॉइंट ई पॉइंट एफ से एस से कहाँ पे, तो पॉइंट एस से देखिए ये ऊपर वाली साइड होती है, ऊपर स्टेट देखेंगे तो नॉर्थ, लेफ्ट साइड को देखेंगे तो क्या आएगा, लेफ्ट साइड को आएगा वेस्ट, तो ये नॉर्थ वेस्ट में पॉइंट कर रहा है। ठीक है, तो इसका आंसर कैसे मिला हमें, हमें पहली और दूसरी इंफॉर्मेशन दोनों का ही यूज करना पड़ा, कंबाइन करना पड़ा, तो क्या आंसर आएगा, ऑप्शन ई। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, who among P Q R S T is the tallest. अब देखिए ये क्वेश्चन आ गया आपका कंपैरिजन का, ठीक है, जिसको रैंकिंग में भी इंक्लूड कर सकते हैं और अलग से भी इसके क्वेश्चन बनते हैं। अब बोला गया यहाँ पे कि P Q R S T जो कि पांच लोग हैं, इनमें से टॉलेस्ट कौन सा है, P is taller than Q. P taller है किससे, पी टॉलर है क्यू से। तो हाइट जो है आप जो है ऊपर वाली साइड बढ़ाओगे इसमें हाइट, या कोई भी एज है या किसी का वेट है तो आप क्या करो, ऊपर की तरफ वो बढ़ेगा, नीचे की तरफ वो कम होगा। ठीक है, बस इसका इस चीज़ का ध्यान रखना है। तो पी टॉलर है क्यू से, T is not tallest, T tallest नहीं है तो टी टॉप पे नहीं आएगा। R is taller than P, R taller है किससे, पी से।
S is not tallest, ठीक है। तो देखिए जब इससे कहीं पे नीचे ही रह रहे हैं T as well as S, तो ये सबसे ऊपर तो यही आएगा, आर ही सबसे ऊपर होगा। तो हमें जो है इसमें इंफॉर्मेशन ये कैसे मिलेगी आर टॉलेस्ट है, ये हमें पहली और दूसरी स्टेटमेंट दोनों का यूज करके मिल रही है, ठीक है। And that is why both are required to answer the question, तो ऑप्शन ई इसका आंसर बनेगा, ठीक है। तो ये थे हमारे कुछ questions and that is the end of the video. Thank you so much for listening and be sure to like this video and subscribe our channel.